हेलो एवरिवन, वेलकम बैक तू माई चानल, आज मैं आप लोगों के लिए अपना एक फैमिली व्लोग लेकर आई हूँ, एक छोटी सी वीडियो जो मेरे फोन में थी, मैं अपनी फैमिली के साथ देवगर जा रही हूँ, मेरी बेटी का मुंडन करवाना था, तो मौनिंग में फाइव वो क्लॉक हम लोग घर से निकले थे, और हम लोग देवगर पहुँच चुके, यहां के मार्केट बहुत खुबसूरत है, मंदिर जाने के रास्ते में सुन्दर सुन्दर चीज़ें यहां पर मिलती है, यहां का फेमेस पेरा, बहुत फेमेस है, प्रिशाद के रूप में यहां पर पेरे बाटे जाते हैं, और य यह जो शंकर भगवान का मंदिर है यहां धागे से जुरी रहता है पारवती मा का मंदिर सामने में ही तो मौली से बंदी रहती है यह दोनों मंदिर तो पहले लोग शंकर भगवान के मंदिर में दर्शन करते हैं उसके बाद फिर बाकी जितनी मंदिर है उसमें दर्शन करते ह यह डंबरू यहां का फेमस है शंकर भगवान की नगरी में आए है तो डंबरू तो बनता है ना और यहां के मार्केट इतने खुब्सूरत लगते हैं कि पूछो मत मैं फर्स टाइम देवघर गई थी इस मंदिर में मुझे बहुत अच्छा लगा बहुत सुखुन मिलता है यहां जाकर अनुट अब अमेशा यहां पर बहुत लंबी लाइन लगे रहती है दशन के लिए बात लगली उस दिन क्या हुआ था कि हम लोगों का दर्शन तुरंत हो गया था ज्यादा हम लोगों को ज्यादा लाइन में लगनी की ज़रूरत नहीं पड़ी थी तो दर्शन करने के बाद फिर हम लोग बाहर थ्वासा मार्केट में ये शंकर बागवान का में मंदिर है तुरी देर के बाद फिर उसको पता नहीं क्या हुआ वो इतना रोने लगी कि सब लोगों को पगाना परा तब जाद के उसका मुंदन घंडी हुआ है कि मुझे इतने जोर से पकर रखा था कि थोड़ी नहीं रही थी बहुत रोई जा रही थी चुपी नहीं हो रही थी थोड़ी देर रूप करके उसके बाद फिर हम लोगों ने इसका मुंदन कंप्रीट करवाया हुआ है दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब करिएगा और बेल आइकॉन जरूर प्रेस कीजेगा और शेयर कीजेगा और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजेगा तो आप लोग इंजॉए कीजे इस वीडियो को